पूरे देश में जो देख रहा हूं मैं, इसको राज्यों की राजनीति से काफी ऊपर उठ चुका है। ये लोकसभा का चुनाव राज्यों की राजनीति से काफी ऊपर उठ चुका है और ये मैं इसको अच्छी निशानी मानता हूं। और ये मैंने 2014 में भी देखा, 2019 में भी देखा। और जो शुरू में आपने सवाल पूछा था, इसमें का जवाब इसमें भी है। ये 2014 और 2019 के चुनाव में थोड़ा बहुत भी राज्यों की स्थितियां, छवि का असर रहता था। 19 में तो काफी कम हो गया था। 24 में तो मैं देख रहा हूं कि देश का जनमन, देश के लिए चुनाव, देश के भविष्य के लिए चुनाव, लोकसभा के लिए चुनाव, प्रधानमंत्री कौन बने इसके लिए चुनाव, इस पर केंद्रित है। और जो इंडी अलायंस को तकलीफ हो रही है वो इसी बात पर हो रही है कि भाई पहले नाम तो बताओ आपका प्रधानमंत्री कौन, किसको दे। फिर वो कहते हैं कि चुनाव। अब एक भी पार्टी 272 सीट नहीं लड़ रही है जी। जब BJP की सेवा कोई भी पार्टी 272 सीट न लड़ती हो तो जीतने का तो सवाल ही नहीं है। जब 272 सीट नहीं लड़ रहे हो तो सरकार बनाने का प्रश्न ही नहीं उठता है जी। कम से कम 250 सीटों से ज्यादा लड़ने की नौबत ही नहीं बची इनकी, ये हाल हो गया। 400 सीट बैठ लेकर के बैठे हुए किसी जमाने में आज 272 सीट नहीं लड़ा पा रहे हैं। और इसलिए फॉर्मूला ला रहे हैं कि वन ईयर वन पीएम।